हलो गाईज, विल्कम बैक टुमाई चैनल, आज हम आपको बहुत ही प्यारी सी, आज तीन की कटिंग बताने जा रहे हैं तो हमने सबसे पहले लंबाई लेनी है, तो यहाँ पर हमने 25 इंच पे लंबाई ली है और इस निसान से इसको मिला दिया है, अब हम आगे कॉल सेब देने के लिए 7 इंच पे एक निसान बनाएंगे और यहाँ से इस निसान को सीधा कर लेंगे, अब हम आर्म होल के निसान को लगाते हैं तो यहाँ पर हम आर्म होल का निसान लगा देंगे और यहाँ से नहीं कट करेंगे अब हम इसी सेप को देते हुए उपर से लाश्ट वले निसान तक मिला देंगे और यहाँ से कट नहीं करना है जहाँ से हमने निसान लगाया है से मुही के पास से इसको कट करना है तो गाईज अगर आपको वीडियो जरा सभी पसंद आए तो प्लीज हमारे जैनल को लाइक करना तो यहाँ पर हमने जहां से निसान बनाया था वहाँ पे एक नोचिस लगा देंगे अब हम जो प्लेट लगाएंगे उसकी एक एक इंच पे निसान लगाएंगे तो यहाँ पर हम सारे निसान एक एक इंच पे 20 सेंटर तक लगा देंगे ऐसे ही हम पूरे गुलाई में यह निसान बना लेंगे अब हम ऐसे ही सेम निसान दूसरी तरब भी लगा लेंगे और इस पर प्लेट डालेंगे तो चलिए अब हम इसकी स्टिचिंग करते हैं तो यहाँ पर हमने सारे निसान लगा लिये हैं अब हम इसकी प्लेटे तयार करेंगे तो यहाँ पर जैसे हमने दिया है वैसे ही सेम निसान पर इसकी प्लेटे तयार करेंगे तो यहाँ पर एक निसान से दूसरे निसान को एक के उपर एक रखते हुए हम सारी प्लेटे लगा लेंगे और बीच के में सेंटर तक ही यह प्ले तक हम प्लेटे लगाएंगे तो गैज अगर आप कोई वीडियो जरा सभी पसंद आए तो प्रीज हमारे चैनल को लाइक कीजेगा और हमें सपोर्ट कीजेगा तो यहाँ पर हमारा काउल बनके रेडी हो गया है अब हम इसके आगे की मोहरी तैयार करेंगे तो आप चाहे तो इस पे पतली सिलैस लगा सकते हैं या फिर डारेक्ट इस पे आधायंच की दूरी को रखते हुए इस पे सिलाई लगा सकते हैं तो यहाँ पर हमने आधायंच की दूरी रखते हुए इस पे डबल सिलाई लगा दी है आप अपनी मर्जी से जैसा चाहे वैसा कर सकते हैं तो गाईज अगर आपको वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों तक सेर जरूर कीजिएगा और हमें लाइक यों सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तो अब हमारा जितना महरी है उस पे निसान लगाते हुए हम इस पे सिधी सिलाई लगा के अपनी आस्तिन तयार कर लेंगे दोस्तों ऐसी स्लिप्स आजकर जदा तरलोग ब्लाउज में भी बनवा रहे हैं और टॉप में भी बनवा रहे हैं कुर्ते में भी बनवा रहे हैं तो गाइच मिलते हैं अगले वीडियो में तब तके लिए नमस्कार